अस्सलाम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त Ahsan Arain और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल। आज मैं आपके लिए लेके आया हूं एक बड़ी ही ज़बरदस्त unboxing, और ये unboxing है sony का ZV-E10 camera. Alpha series का ये कैमरा है जो sony ने अभी रिसेंटली लॉन्च किया है। और अगर आप एक कंटेंट क्रिएटर हैं, आप यूट्यूबर हैं, आप व्लॉगर हैं, अगर आप टिकटॉकर हैं, आप किसी भी किस्म का अगर कंटेंट प्रोड्यूस करते हैं और अगर आप चाहते हैं कि आपकी जो video है उसकी क्वालिटी अच्छी हो और आप मोबाइल की बजाय डीएसएलआर वाला रिज़ल्ट चाहते हैं तो ये कैमरा आपके लिए है। तो आज इसकी इस video में मैं आपको इसकी unboxing करके दिखाऊंगा, इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, कैमरा है और क्या है, वो सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करूंगा और साथ में इसके features और इसकी जितनी क्वालिटीज़ हैं कि जिस जिसकी वजह से आपको अपने मोबाइल फ़ोन से डीएसएलआर पे शिफ्ट होना चाहिए, तो वो सारी आपके साथ शेयर करूंगा। ट्वेंटी ट्वेंटी वन का मेरे लिहाज से तो ये एक best vlogging camera है और इसमें बहुत सारे की features हैं। पहले इसकी unboxing करते हैं, उसके बाद मैं इसके जो की features हैं वो आपके साथ डिस्कस करता हूँ। अच्छा जी, ये इसका बॉक्स ओपन हो गया है। ये है जी इसका कैमरा, बड़ा ही कॉम्पैक्ट और स्मार्ट साइज़ है इसका। इसके साथ इसकी ये चार्जिंग केबल, बैटरी। अच्छा, ये एक इसके साथ यूएसबी केबल है। अगर आप कैमरे के बैटरी को कैमरे के अंदर ही चार्ज करना चाहते हैं तो आप इसके चार्ज कर सकते हैं। ये इसके साथ एक विंड मफ है। अगर आप किसी विंडी एरिया में शूट कर रहे हैं जहाँ पे हवा का प्रेशर है तो आप इसको इसके साथ अटैच करके तो विंड रिडक्शन के लिए ये होता है। ये इसका चार्जर, और ये एक स्ट्रैप आता है इसके साथ। तो जी बॉक्स में तो यही कुछ है। अच्छा, ये मैंने इसके साथ ये कॉम्बो डील ली है। कॉम्बो डील में ये एक आपका जो आता है ट्राईपोर्ट, इसमें ये एक इसका पाउच है और ये ट्राईपोर्ट के तौर पे भी आप यूज़ कर सकते हैं। और इसके अलावा इस पे सारे फंक्शंस हैं, आप इस पे मूवी का बटन है, फ़ोटो मोड, सारे मोड्स इसमें चेंज कर सकते हैं और एज ए आप इसको एक ग्रिप के तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, जहाँ तक इसकी प्राइस की बात की जाए तो इसकी जो पाकिस्तान में प्राइस है वो ये कॉम्बो डील की जो प्राइस है ये एक लाख चालीस हज़ार है, वन फोर्टी के इसकी प्राइस है। तो इसका जो यूज़ है वो बड़ा इजी है। अगर आप पहले डीएसएलआर आपने यूज़ नहीं किया और आप डीएसएलआर से फेमिलियर नहीं हैं तो आप इसको बड़ा इजीली यूज़ कर सकते हैं। मोबाइल कैमरा से आप एसएलआर पे शिफ्ट हो सकते हैं। इसका ऑपरेशन इजी है। अगर आपने पहले sony अल्फ़ा सीरीज़ के कैमरे यूज़ किए हैं 6100 से 6600 तक, तो उसी सीरीज़ का ये अल्फ़ा सीरीज़ का कैमरा है और इसमें तकरीबन फंक्शन सेम है। अब इसके की फीचर्स की अगर बात की जाए तो इसमें एक तो ये ऑन ऑफ़ का बटन दिया गया है। ऑन ऑफ़ आप यहाँ से कर सकते हैं। sony के जो पहले जितने भी कैमराज आते हैं उनमें एक बड़ा छोटा सा रिकॉर्डिंग का बटन होता है जो साइड पे होता है, लेकिन इन्होंने एक डेडिकेटेड बटन दिया है जो video रिकॉर्डिंग के लिए। फिर उसके बाद इसमें ये बटन है कि अगर आपने शिफ्ट करना है पिक्चर मोड से मूवी मोड में, मूवी से अगर आप स्लो मोशन बनाना चाहते हैं तो आप इस बटन को अगर आप यूज़ करें तो आप फ़ौरन जो है वो शिफ्ट हो सकते हैं। अगर आप कहीं चलते चलते आपको ये फ़ील आता है कि आपने स्लो मोशन में कोई video बनानी है तो आप फौरी इस बटन को प्रेस करेंगे तो आप तीनों मोड्स पे जो है वो शिफ्ट हो सकते हैं, पिक्चर से video पे, video से फिर आप स्लो मोशन पे भी शिफ्ट हो सकते हैं। उसके अलावा ये एक बटन है, ये इसके लिए जूम, अगर आपका आपके जो लेंस है उसमें जूम की ऑप्शन है तो आप इससे जूम इन आउट कर सकते हैं। sony ने एक साल पहले अपना ZV-1 camera लॉन्च किया था, वो भी प्योरली एक vlogging camera था, लेकिन उसमें आपका जो लेंस था वो फिक्स था। लेकिन ये जो इन्होंने zv-e10 introduce करवाया है, इसमें इसके इंटरचेंजेबल लेंस हैं। आप sony ई माउंट के कोई भी लेंस इसके साथ यूज़ कर सकते हैं। अगर आप सिक्सटीन एम एम यूज़ करना चाहते हैं, प्राइम लेंसेज, जूम लेंसेज, किसी भी टाइप का ई माउंट लेंस आप इसके साथ यूज़ कर सकते हैं, जो कि एक बड़ा ज़बरदस्त जो है वो आपके लिए फ़ीचर है। उसके बाद इसमें जो दो मेन फीचर हैं, की फीचर जिन्हें आप कहें, उनमें एक तो ये है कि अगर आप जैसे आप कहते हैं आपने बैकग्राउंड को ब्लर करना है, bokeh फील लेनी है, तो उसमें एक डेडिकेटेड ये बटन दिया गया है। अगर आप इस बटन को ऑन करेंगे तो आपका जो बैकग्राउंड है वो ब्लर हो जाएगा, और अगर आप इसको दोबारा से प्रेस करेंगे तो आपकी जो बैकग्राउंड की डिटेल है वो वापस आ जाएगी। एक तो ये इसका मेन फीचर है, जो कि अगर आप पहले एस एल आर यूज़ नहीं किया आपने और आप मोबाइल से ही videos बनाते थे तो आपके लिए बड़ा इजी है इसको यूज़ करना। और दूसरा जो इसमें मेन फीचर है वो ये है कि अगर आप इसके ये डिलीट बटन को दो दफ़ा प्रेस करें तो ये आप प्रोडक्ट शोकेस मोड में चला जाता है। अगर आप प्रोडक्ट्स का जो है वो रिव्यू करते हैं तो उसके लिए ये एक बड़ा ज़बरदस्त फीचर है, क्योंकि जो पहले कैमराज़ हैं उनमें वो इतनी जल्दी ऑटो फोकस नहीं करते कि आप प्रोडक्ट उसके कैमरे के सामने लाएँ तो वो उसको फोकस नहीं करेगा, वो आपके फेस पे ही फोकस रखेगा। लेकिन ये इन्होंने एक फ़ीचर दिया है, इससे इसका बेनिफिट ये है कि आप जैसे ही कोई प्रोडक्ट कैमरे के सामने लाएंगे तो वो फौरी तौर पे उसको फोकस करेगा, और जैसे ही आप उसको फ्रेम से आउट करेंगे तो वो दोबारा से आपके फेस पे फोकस कर लेगा। तो ये दो इसके बड़े मेन की फीचर्स हैं। एक और इसका जो बड़ा ज़बरदस्त फीचर है वो ये है कि आप इसको वेब कैम के तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने कोई जूम मीटिंग अरेंज करनी है, हाई क्वालिटी की रिज़ल्ट चाहते हैं आप, तो आप इस कैमरे को एज ए वेब कैम भी यूज़ कर सकते हैं। दूसरा, व्लॉगिंग के हवाले से ये दी बेस्ट है। उसकी वजह ये है कि अगर आप ये देखना चाहते हैं कि आप फ्रेम में कैसे आ रहे हैं तो अमूमन टिल्टेड स्क्रीन होती है, लेकिन इनकी इन्होंने जो स्क्रीन दी है इसको आप टोटली रोटेट कर सकते हैं अपनी तरफ, तो आप इसमें देख सकते हैं कि आपकी फ्रेमिंग कैसी हो रही है। तो ये भी इसका एक जो है वो एक्स्ट्रा बेनिफिट है। तो हर लिहाज से ये एक बड़ा ज़बरदस्त कैमरा है। अगर आप व्लॉगिंग करते हैं, अगर आप टिकटॉक की videos बनाते हैं तो आपके लिए कैमरा दी बेस्ट है। अगर आप लैंडस्केप की बजाय आप पोर्ट्रेट मोड में भी videos बनाना चाहते हैं तो वो भी आप इसमें बना सकते हैं। एक और इसमें जो एडिशनल फीचर है कि इसमें जो तीन बिल्ट इन माइक्स दिए गए हैं। अगर आप कोई एक्सटर्नल माइक नहीं भी यूज़ करते तो जो इसका इंटरनल माइक है वो काफ़ी अच्छा है, आप उससे अच्छे तरीके से आपकी ऑडियो रिकॉर्ड हो सकती है। और अगर आप किसी विंडी सिचुएशन में हैं, आप आउटसाइड हैं कहीं पे जहाँ पे आप समझते हैं कि हवा की जो आवाज़ है वो काफ़ी आएगी, विंड का प्रेशर काफ़ी है, तो ये विंड मफ दिया गया है, इसको आप इसके ऊपर इंस्टॉल करेंगे तो ये आपकी जो विंड रिडक्शन के लिए बड़ा ज़बरदस्त है। आप इससे बड़ी अच्छी ऑडियो जो है वो रिकॉर्ड कर सकते हैं। अगर आप बिल्ट इन माइक यूज़ नहीं करना चाहते, एक्सटर्नल माइक यूज़ करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी एक आपको पोर्ट दिया गया है। इधर आप एक्सटर्नल माइक लगा सकते हैं, एक्सटर्नल माइक के साथ भी आप अपनी ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। फिर ये एक इसके अंदर यूएसबी पोर्ट दी गई है, टाइप सी, आप बैटरी निकाले बगैर इस अगर कैमरे को चार्ज करना चाहते हैं तो वो भी आप डायरेक्टली इसे चार्ज कर सकते हैं।
और इसके साथ जो ये लेंस आता है ये 16 टू 50 एम एम इसके साथ जो किट लेंस है वो आता है। ये भी अगर आप नहीं भी कोई और लेंस लेते तो ये भी इनफ है आपके लिए, आपका जो है वो नीड पूरी हो सकती है इससे। दूसरा, अगर आप लेंस चेंज करना चाहते हैं तो वो आपकी मर्ज़ी है, आप इसके साथ कोई भी माउंट लेंस यूज़ कर सकते हैं। तो मेरे लिहाज से ये आज के दौर में 2021 में व्लॉगिंग के लिए, कंटेंट क्रिएशन के लिए बड़ा ज़बरदस्त कैमरा है और बड़ा अच्छा इसका रिज़ल्ट है। 4K video शूट करता है, 4K 30 फ्रेम्स तक ये शूट करता है। तो बड़ी अच्छी इसकी ऑडियो और वीडियो क्वालिटी है। इसमें जितने भी अच्छे features हैं वो मैंने आपके साथ एक्सप्लेन कर दिए हैं और आपको क्यों बाय करना चाहिए, ये सारे जो ऐसे features हैं जो कि अभी तक जितने भी व्लॉगिंग के लिए कैमराज़ आए हैं, मेरे लिहाज से ये सबसे best camera है जिसमें ये तमाम features दिए गए हैं। उसके अलावा एक और इसमें क्वालिटी ये भी है कि अगर आप इंडोर भी शूट कर रहे हैं तो ये आपको जो है वो आपके फेस को ब्राइट रखता है। जैसे जैसे आप जिस लाइट में जाते हैं उस हिसाब से ये लाइटिंग को ऑटोमेटिकली एडजस्ट कर देता है। तो ये भी मेरे हिसाब से एक बड़ा अच्छा फीचर है। फिर इसमें स्टेडी शॉट का एक फ़ीचर है कि अगर आप जो है वो उसको ऑन कर लेते हैं तो ये आपकी जो इमेज है उसको स्टेबलाइज़ कर देता है। sony ने इसके लिए एक डेडिकेटेड सॉफ्टवेयर निकाला है, कैटलिस्ट ब्राउज़। आप अपनी फुटेज को बाद में स्टेबलाइज़ करने के लिए इस सॉफ्टवेयर को यूज़ कर सकते हैं, वो उसमें आपका क्रॉप फैक्टर जो है वो कम हो जाएगा। तो ओवरऑल अगर आप देखें तो व्लॉगिंग के लिए दी best camera है। जैसा कि आज बहुत से लोग जो हैं वो व्लॉगिंग करना पसंद करते हैं, प्रोडक्ट शूटिंग करना चाहते हैं, ये तमाम features इस कैमरे में मौजूद हैं। इसलिए मैं रिकमेंड करूंगा कि अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आपको ये कैमरा ज़रूर बाय करना चाहिए। बाकी एट दी एंड यही कहूँगा कि आपको video में क्या चीज़ अच्छी लगी और क्या अच्छी नहीं लगी वो आप कमेंट्स में ज़रूर बताएं, और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी लाज़मी कर लें।